हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Sharma's EduTech में। तो प्यारे बच्चों, आज हम जो हैं सेवन्थ क्लास की हिंदी बसंत बुक का जो चैप्टर 4 है वो करेंगे, कठपुतली। तो लास्ट वीडियो में जो है हमने कठपुतली जो है उसकी सप्रसंग व्याख्या करी थी, तो आज हम उसकी एक्सरसाइज करेंगे। तो प्रश्न एक क्या कहता है कि कठपुतली को गुस्सा क्यों आया? तो उत्तर में आप लिखेंगे अपने शरीर के आगे पीछे बंधे धागों को देखकर। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न आपका जो है 2 है, कठपुतली को अपने पांवों पर खड़े होने की इच्छा है लेकिन क्यों नहीं खड़ी होती? उसकी इच्छा तो है पर वो क्यों खड़ी नहीं होती है? तो उत्तर लिखेंगे आप, क्योंकि वह दूसरों की गुलाम है, उसका शरीर धागों से बंधा हुआ है। प्रश्न 3, पहली कठपुतली की बात दूसरी कठपुतलियों को क्यों अच्छी लगी? तो उत्तर लिखेंगे क्योंकि वे भी अपने को गुलामी से आज़ाद करना चाहती थी, वे भी चाहती थी कि स्वतंत्र होकर मन से खुशी मनाएं। हमने ये लेसन में पढ़ा था कि कठपुतली को गुस्सा इसलिए आता है क्योंकि वह अपने शरीर के आगे पीछे धागों को बंधे हुए देखती है तो इसलिए गुस्सा आता है। और वह अपने पाँव पर खड़े होने की इच्छा है उसमें, लेकिन खड़ी क्यों नहीं होती है? क्योंकि वह दूसरों की गुलाम होती है, क्योंकि वो जो है धागों से बंधी है, दूसरा आदमी जो उसको चलाता है तो और उसका शरीर जो है धागों से बंधा हुआ होता है। और पहली कठपुतली की बात जो दूसरी कठपुतली को इसलिए अच्छी लगी क्योंकि वे भी जो है अपने को गुलामी से आज़ाद करना चाहती उन धागों से आज़ाद करना चाहती थी। वे चाहती थी कि वह भी खुले में स्वतंत्र होकर मन से खुशी मनाएं। तो ये थे हमारे चैप्टर 4 के क्वेश्चन आंसर। चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं लिखने के लिए साथ में। तो आज के वीडियो में इतना ही। प्यारे बच्चों, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा चैनल को, और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अपनी वैल्यूएबल फीडबैक देना भी ना भूलना। Thank you, thanks for watching.